Everyone, how you all doing. तो अभी हम लोग बात करने वाले हैं Shallow Doping के बारे में। ऑलरेडी हमने डिस्कस किया डोपिंग का मतलब क्या होता है। अगर हमें semiconductor की अगर हमें कंडक्टिविटी अगर हमें बढ़ानी हो तो हम लोग एक प्रोसेस कंसिडर करते हैं और वो जो प्रोसेस होता है उसको हम लोग बोलते हैं डोपिंग। डोपिंग कुछ नहीं होता, डोपिंग एक ऐसा प्रोसेस होता है, एक ऐसी मेथडोलॉजी होती है या फिर एक ऐसा मेथड होता है जिसमें हम लोग semiconductor में हम लोग क्या मिलाते हैं, इम्प्योरिटीज़ मिलाते हैं, पेंटावैलेंट इम्प्योरिटी या फिर ट्राइवेलेंट इम्प्योरिटी, जिसके वजह से होता है क्या, जो semiconductor होता है उसकी जो कंडक्टिविटी होती है वो इंक्रीज़ कर जाती है। यहाँ पर अभी हम लोग बात करने वाले हैं Shallow Doping के बारे में, साथ ही साथ हम लोग Deep Doping के बारे में भी बात करेंगे in case of both the semiconductor, N type semiconductor and P type semiconductor. तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर हमने कंसिडर किया यह है कंडक्शन बैंड और यहाँ पर हमने कंसिडर कर लिया यह है वैलेंस बैंड। यहाँ पर ये वैलेंस बैंड में हमें कौन से इलेक्ट्रॉन्स मिलते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन। कंडक्शन बैंड में हमें कौन से इलेक्ट्रॉन्स मिलते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स मिलते हैं, इसके बारे में हमने डिस्कस किया है। यहाँ पर ये वैलेंस बैंड और ये कंडक्शन बैंड के बीच का जो डिफरेंस होता है इसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं बैंड गैप। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, हमने क्या किया, हमने टेम्परेचर को इंक्रीज़ किया। टेम्परेचर को इंक्रीज़ करने की वजह से होगा क्या, वैलेंस बैंड के जो इलेक्ट्रॉन है वो कंडक्शन बैंड में चले जाएँगे। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, कंडक्शन बैंड में एक इलेक्ट्रॉन जनरेट हुआ, at the same time valence band में एक होल जनरेट हुआ। हमने टेम्परेचर और इंक्रीज़ किया तो यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में चले गया, तो वैलेंस बैंड में एक होल जनरेट हुआ, कंडक्शन बैंड में एक इलेक्ट्रॉन जनरेट हुआ। हमने टेम्परेचर और इंक्रीज़ किया तो जो इलेक्ट्रॉन है वो वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में चले गया, तो कंडक्शन बैंड में इलेक्ट्रॉन जनरेट हुआ, वैलेंस बैंड में होल जनरेट हुआ। तो यहाँ पर बहुत हद तक क्लियर है कि जितने इलेक्ट्रॉन जनरेट हो रहे हैं उतने ही होल जनरेट हो रहे हैं। तो जितने इलेक्ट्रॉन जनरेट हो रहे हैं उतने ही होल जनरेट हो रहे हैं, जितने कंडक्शन बैंड में इलेक्ट्रॉन क्रिएट हो रहे हैं उतने ही वैलेंस बैंड में होल क्रिएट हो रहे हैं। ये सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेबल होता है इंट्रिंसिक semiconductor के केस में। और यही रीज़न की वजह से इंट्रिंसिक semiconductor, जिसको हम लोग प्योर semiconductor भी बोलते हैं, नॉर्मल semiconductor भी बोलते हैं, इंट्रिंसिक semiconductor के केस में जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और जो नंबर ऑफ होल्स होते हैं वो दोनों बराबर में होते हैं। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, अभी हम लोग क्या करते थे, अभी हम लोग डोपिंग करते थे और यहाँ पर हम लोग कौन सी डोपिंग कर रहे हैं, यहाँ पर हम लोग कंसिडर कर रहे हैं N-type Doping। तो N-type Doping में हम लोग कौन सी इम्प्योरिटी मिलाते हैं, ऑब्वियसली हम लोग पेंटावैलेंट इम्प्योरिटी मिलाते हैं। तो जैसे ही हम लोग N-type Doping कर देंगे तो जो एनर्जी लेवल है, जिसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं इंट्रिंसिक फर्मी एनर्जी लेवल, तो जो एनर्जी लेवल है या फिर सिंपल वर्ड में बोलो फर्मी एनर्जी जो लेवल है वो कहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा, ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाएगा, जैसे कि हमने डिस्कस किया था band diagram of N type semiconductor के केस में। तो जो फर्मी एनर्जी लेवल है वो ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाएगा, तो जो फर्मी एनर्जी लेवल ऊपर की तरफ शिफ्ट हो गया और हमें एक बैंड मिलेगा, और ये जो बैंड होता है इसको हम लोग एक एनर्जी लेवल मिलेगा, not band, हमें एक एनर्जी लेवल मिलेगा और ये जो एनर्जी लेवल होता है इसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं डोनर डिस्क्रीट एनर्जी लेवल। ये डोनर डिस्क्रीट एनर्जी लेवल पर हम लोग क्या एज्यूम करते हैं, ये डोनर डिस्क्रीट एनर्जी लेवल पर हम लोग एज्यूम करते हैं डोनर इम्प्योरिटीज़, मतलब हम लोग इलेक्ट्रॉन्स एज्यूम करते हैं। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर हमने कंसिडर कर लिया कंडक्शन बैंड, यहाँ पर ये हमने वैलेंस बैंड कंसिडर कर लिया और दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो क्या है, वो है बैंड गैप।
तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें बेसिकली होगा क्या, यहाँ पर ये जो हमें जो डोनर डिस्क्रीट जो एनर्जी लेवल जो दिखाई दे रहा है, इस पर हम लोग डोनर डोनर इम्प्योरिटी कंसिडर कर लेते हैं। तो हमने किया क्या, जैसे कि हमने थोड़ा टाइम पहले डिस्कस किया, जो semiconductor है उसमें हमने डोपिंग कर दी, N-type Doping कर दी। N-type Doping करने की वजह से जो फर्मी एनर्जी लेवल है वो ऊपर की तरफ शिफ्ट हो गया और हमें एक एनर्जी लेवल मिला जो कि है डोनर डिस्क्रीट एनर्जी लेवल। तो हमने N-type Doping कर दी, तो जो N-type Doping हमने कितने अमाउंट से की, तो जो N-type Doping हमने जितने अमाउंट से की उसी को ही हम लोग बेसिकली बोलते हैं डोपिंग कंसंट्रेशन। तो जो N-type जो डोपिंग है उसको हमने कितने अमाउंट से की, जो N-type Doping है उसको हमने एन डी अमाउंट से की। तो यहाँ पर ये जो एन डी है वो हमें क्या इंडिकेट कर रहा है, ये जो एन डी है वो हमें इंडिकेट कर रहा है doping concentration per unit volume. तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, अगर हमने डोपिंग कर दी semiconductor में, तो यहाँ पर ये जो N-type Doping अगर हम लोग कर दी semiconductor में, अगर हम लोग N-type Doping कर देते तो यहाँ पर ये जो डोनर डिस्क्रीट एनर्जी लेवल है यहाँ पर आपको क्या मिल जाएगा, डोनर इम्प्योरिटी मिल जाएंगी। तो यहाँ पर हमने कंसिडर कर लिया डोनर इम्प्योरिटी, यहाँ पर हमने कंसिडर कर लिया डोनर इलेक्ट्रॉन्स। यहाँ पर हमने कितने से, यहाँ पर हमने कितने से डोपिंग करी, यहाँ पर हमने एन डी से डोपिंग करी, तो यहाँ पर हमने कंसिडर कर लिया एन डी। और जो एन डी है वो हमें क्या इंडिकेट कर रहा है, doping concentration per unit volume. तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, अभी होगा क्या, यहाँ पर ये जो semiconductor जो बन गया वो कौन सा semiconductor है, N-type semiconductor है। और बहुत हद तक के लिए क्लियर है कि जितने इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में जनरेट हो गए, वैलेंस बैंड में उतने होल जनरेट नहीं होने वाले। तो अभी हमने क्या किया, जो टेम्परेचर है उसको हमने इंक्रीज़ किया। तो टेम्परेचर को जब हमने इंक्रीज़ किया, यहाँ पर अगर हम लोग देखें, जब हमने टेम्परेचर को इंक्रीज़ किया तो यहाँ पर कंडक्शन बैंड में इलेक्ट्रॉन जनरेट हुए, वैलेंस बैंड में होल जनरेट हुए, और किस तरीके से जनरेट होते हैं इसके बारे में अब भी हमने थोड़े टाइम पहले डिस्कस किया। और यहाँ पर ये जो इलेक्ट्रॉन्स जो दिखाई दे रहे हैं, ये जो इलेक्ट्रॉन्स है, यहाँ पर ये जो डोनर डिस्क्रीट एनर्जी लेवल, यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन्स है वो कंडक्शन बैंड में आ जाएंगे। तो ये वाले जो इलेक्ट्रॉन्स है, ये वाले जो इलेक्ट्रॉन्स है वो कंडक्शन बैंड में आ जाएंगे, जिसके वजह से यहाँ पर एक वैकेंट स्पेस क्रिएट हो जाएंगी, जिसको हम लोग बेसिकली बोलेंगे होल। तो जो फिगर होगी वो हमें कुछ इस तरीके से दिखाई देंगी, जो इलेक्ट्रॉन्स वो कौन से बैंड में आ गए, जो इलेक्ट्रॉन्स है कंडक्शन बैंड में आ गए, और यहाँ पर हमें एक एम्प्टी स्पेस मिल जाएंगी, और ये जो एम्प्टी स्पेस है इसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं होल्स। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर हमें एक होल मिल गया, और सिमिलरली ये वाले जो होल्स है उसको हमने यहाँ पर कंसिडर कर लिया। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर ये जो इलेक्ट्रॉन्स हमने जो कंसिडर किया है, यहाँ पर ये जो इलेक्ट्रॉन्स इसको जो हमने जो कंसिडर किया इसको हम लोग शो कर देते हैं एन एन से। यहाँ पर ये जो एन एन है वो हमें क्या इंडिकेट कर रहा है, ये जो एन एन है वो हमें इंडिकेट कर रहा है number of electrons in N-type semiconductor, या फिर बोल सकते हैं majority carrier in N-type semiconductor, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स में जो मेजोरिटी करियर्स होते हैं, I mean N-type semiconductor में जो मेजोरिटी करियर्स होते हैं वो क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो जो एन एन है वो हमें क्या इंडिकेट कर रहा है, मेजोरिटी करियर्स इंडिकेट कर रहा है, कौन से semiconductor में, N-type semiconductor में, आप फिर सिंपली बोल सकते हो electrons in N-type semiconductor. Similarly यहाँ पर ये जो होल जो जनरेट हुए, ये जो होल है इसको हम लोग एज्यूम कर लेते हैं, यह है पी एन। अभी यहाँ पर ये पी एन क्या है, जो पी एन है वो हमें इंडिकेट कर रहा है minority carrier concentration per unit volume.
Minority carrier concentration per unit volume या फिर बोल सकते हैं number of holes per unit volume. N type semiconductor के केस में जो माइनॉरिटी जो करियर होता है वो क्या होता है, वो होता है होल। तो जैसे कि हमने डिस्कस किया था, यहाँ पर ये जो एन एन है वो हमें इंडिकेट कर रहा है majority carrier concentration per unit volume, ये इलेक्ट्रॉन्स। और यहाँ पर ये जो पी एन है वो हमें क्या इंडिकेट कर रहा है, जो पी एन है वो हमें इंडिकेट कर रहा है majority carrier concentration per unit volume, मतलब नंबर ऑफ होल्स हमें इंडिकेट कर रहा है पर यूनिट वॉल्यूम में। तो जो पी एन है वो हमें इंडिकेट कर रहा है मेजोर माइनॉरिटी करियर, जो पी एन है वो हमें इंडिकेट कर रहा है minority carrier concentration per unit volumes, number of holes per unit volume. और सिमिलरली यहाँ पर ये जो एन डी हमने जो कंसिडर किया है, ये एन डी हमें क्या इंडिकेट कर रहा था, doping concentration per unit volume, या फिर बोल सकते हैं pentavalent impurity per unit volume. तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर होल जनरेट हो गया और यहाँ पर भी होल जनरेट हो गया। तो यहाँ पर ये जो होल है आप इसको पॉजिटिव चार्ज एज्यूम करते हुए चलो, क्योंकि हमें एक इक्वेशन ऑब्टेन करना है और वो इक्वेशन के लिए जो होल हमने जो कंसिडर किया है, जो होल है इसको हम लोग पॉजिटिव चार्ज एज्यूम करते हुए चल सकते हैं, जबकि जो होल है इसको हम लोग पॉजिटिव चार्ज बोल नहीं सकते, क्योंकि जो होल है उसके पास वो कैरेक्टरिस्टिक नहीं होती जो कि एक पॉजिटिव चार्ज के पास होती है। पॉजिटिव चार्ज की वजह से क्या हो सकता है, इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट हो सकती है, पॉजिटिव चार्ज फोर्स अप्लाई कर सकता है, जिसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। मगर यहाँ पर ये जो होल है उसके पास वो कैरेक्टरिस्टिक नहीं होती जो कि एक पॉजिटिव चार्ज के पास होती है। तो ये जो होल है इसको हम लोग पॉजिटिव चार्ज एज्यूम करते हुए चल सकते हैं, मगर ये जो होल है इसको हम लोग पॉजिटिव चार्ज नहीं बोल सकते। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, मान लेते जो semiconductor हमने जो कंसिडर किया है, जो semiconductor हमने जो कंसिडर किया है उसकी जो लेंथ है वो है एल और जो ब्रेथ है उसको हमने कंसिडर कर लिया बी। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, जैसे कि हमने डिस्कस किया, जो इलेक्ट्रॉन है इसको हम लोग नेगेटिव चार्ज कैरियर एज्यूम करते हुए चलेंगे और जो होल है इसको हम लोग पॉजिटिव चार्ज कैरियर एज्यूम करते हुए चलेंगे। जो N-type semiconductor है तो N-type semiconductor में जो मेजोरिटी कैरियर कंसंट्रेशन है इलेक्ट्रॉन उसको हमने नेगेटिव चार्ज एज्यूम किया, कंसिडर किया, और जो पॉजिटिव जो माइनॉरिटी कैरियर कंसंट्रेशन है होल उसको हमने पॉजिटिव चार्ज एज्यूम करते हुए चला। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर हम लोग बेसिकली कर क्या रहे हैं, यहाँ पर हम लोग एक इक्वेशन बनाना चाह रहे हैं और वो जो इक्वेशन है वो किसके लिए, इक्वेशन मेजोरिटी कैरियर कंसंट्रेशन के लिए। और इसी के ही बेसिस पर आपको समझ में आ जाएगा Shallow Doping का मतलब क्या होता है और Deep Doping का मतलब क्या होता है। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, अगर हम लोग पॉजिटिव चार्ज कैरियर अगर एज्यूम करें यूनिट वॉल्यूम में, total positive charge carrier unit volume में वो कितने हो गए, total positive charge carrier unit volume में semiconductor हमने कंसिडर किया, इसका जो डायमेंशन है वो है एल इंटू बी। तो जो टोटल जो पॉजिटिव चार्ज हो गया यूनिट वॉल्यूम में वो बराबर में हो गया P N plus N D और यहाँ पर ये ई। यहाँ पर ये जो पी एन है वो आपको क्या इंडिकेट कर रहा है, minority carrier concentration per unit volume, या फिर बोल सकते हैं ये जो होल्स है पर यूनिट वॉल्यूम वो आपको इंडिकेट कर रहा है पी एन। और यहाँ पर ये जो एन डी है वो आपको इंडिकेट क्या कर रहा है, जो एन डी है वो आपको इंडिकेट कर रहा है ये वाले होल्स। और यहाँ पर ये जो ई है, ई हमने ये लगा दिया, ई हमने इसलिए लगा दिया क्योंकि हम लोग यहाँ पर चार्ज कंसिडर कर रहे हैं, तो यहाँ पर हमने ई लगा दिया। यहाँ पर ई इंडिकेट कर रहा है कि ये जो पूरा जो टर्म है वो हमें इंडिकेट कर रहा है total positive charge per unit volume. तो पर यूनिट वॉल्यूम में टोटल पॉजिटिव चार्ज हमें इतना मिला।
तो अगर पर यूनिट वॉल्यूम में टोटल पॉजिटिव चार्ज अगर हमें इतना मिल रहा है और ये टोटल पॉजिटिव चार्ज को अगर हम लोग semiconductor के डायमेंशन के साथ मल्टीप्लाई कर दें तो हमें क्या मिल जाएगा? हमें मिल जाएगा total positive charge in entire semiconductor. तो जो टोटल जो पॉजिटिव चार्ज होगा एंटायर semiconductor में वो हमें कितना मिल जाएगा? ये जो positive charge per unit volume है उसको हम लोग semiconductor के डायमेंशन के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये जो total positive charge per unit volume उसको हमने semiconductor के डायमेंशन के साथ मल्टीप्लाई कर दिया। तो ये रिलेशन हमें क्या इंडिकेट कर रहा है? जो रिलेशन है वो हमें इंडिकेट कर रहा है positive charge in entire semiconductor. Similarly अगर हम लोग नेगेटिव चार्ज करियर अगर कंसीडर करें एंटायर semiconductor में, तो जो नेगेटिव चार्ज करियर अगर हम लोग कंसीडर करें एंटायर semiconductor में, तो यहाँ पर ये जो टर्म आपको जो दिखाई दे रहा है, just wait for a second, यहाँ पर ये जो टर्म आपको जो दिखाई दे रहा है एन एन, इसको आपको सिंपली किसके साथ मल्टीप्लाई करना होगा? इसको आपको सिंपली मल्टीप्लाई करना होगा semiconductor के डायमेंशन के साथ। तो जो नेगेटिव चार्ज करियर होगा एंटायर semiconductor में वो बराबर में हो जाएगा N N into L into A, और यहाँ पर हमने ई लगा दिया, इसका मतलब हम लोग चार्ज कंसिडर कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये टर्म आपको क्या इंडिकेट कर रहा है? पूरा जो रिलेशन है वो आपको इंडिकेट कर रहा है negative charge carrier in entire semiconductor, और ये पूरा जो रिलेशन है वो आपको इंडिकेट कर रहा है positive charge carrier in entire semiconductor. तो यहाँ पर ये वाला रिलेशन और ये वाला जो रिलेशन है उसको हमने यहाँ पर लिख लिया। यहाँ पर अगर हम लोग देखें, यहाँ से ई एल ए और यहाँ से ई और यहाँ से एल और यहाँ से ए कैंसिल हो जाएगा। तो ई एल ए कैंसिल हो गया, यहाँ से ई एल ए कैंसिल हो जाएगा, तो आपको ये वाला टर्म मिल जाएगा और ये एन एन ये वाला टर्म मिल जाएगा। तो आपको मिल जाएगा P N plus N D is equal to N N. यहाँ पर ये जो पी एन है वो आपको क्या इंडिकेट कर रहा है? Minority carrier concentration per unit volume. N D आपको इंडिकेट कर रहा है doping concentration per unit volume, या फिर बोल सकते हैं N-type semiconductor है तो pentavalent impurity per unit volume. और यहाँ पर ये जो एन एन है वो आपको क्या इंडिकेट कर रहा है? Majority carrier concentration per unit volume. Consider कर लेते हैं मास एक्शन लॉ। हमने डिस्कस किया है मास एक्शन लॉ के बारे में, मेजोरिटी करियर और माइनॉरिटी करियर, किसी भी semiconductor में मेजोरिटी करियर और माइनॉरिटी करियर का जो मल्टीप्लिकेशन होता है वो किसके बराबर में होता है? इंट्रिंसिक करियर कंसंट्रेशन के स्क्वायर के बराबर में होता है अंडर थर्मली इक्विलिब्रियम कंडीशन। तो मास एक्शन लॉ के हिसाब से एन एन पी एन ये किसके बराबर में होगा? एन आई स्क्वायर के बराबर में होगा। मास एक्शन लॉ के बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है, इसको हम लोग कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं, P N is equal to N I square upon N N. तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें P N is equal to N I square upon N N, ये जो मास एक्शन लॉ है इसको हमने अरेंज करके कुछ इस तरीके से लिखा, P N is equal to N I square upon N N. वहाँ पर ये जो पी एन जो दिखाई दे रहा है इसके जगह हम लोग पुट कर सकते हैं N I square upon N N, तो N I square upon N N, N D उसको हमने यहाँ पर लिखा और जो एन एन है उसको हमने यहाँ पर लिखा। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखिए जो एन एन है उसको हम लोग एन डी के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे और जो एन एन है उसको हम लोग एन एन के साथ भी मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें मिल जाएगा एन एन का स्क्वायर। हमें क्या मिल जाएगा? N I square plus N D into N N is equal to N N का स्क्वायर। सिमिलरली इसको हम लोग फर्दर कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं, N N square minus N D into N N minus N I square is equal to zero. इसको हमने कुछ इस तरीके से आगे सॉल्व किया। जब हमने इसको आगे कुछ इस तरीके से सॉल्व किया तो हमें रिजल्ट में एक इक्वेशन मिला और वो जो इक्वेशन हमें जो मिला वो हमें कुछ इस तरीके से मिला, N N is equal to, ये जो इक्वेशन है किसके लिए हमें मिला? मेजोरिटी करियर कंसंट्रेशन के लिए।
N N is equal to N D upon two plus under root N D upon two का whole square plus intrinsic carrier concentration का स्क्वायर। तो यहाँ पर ये जो इक्वेशन हमें जो मिला, ये इक्वेशन किसके लिए? मेजोरिटी करियर कंसंट्रेशन के लिए। अभी आ जाते हैं Shallow Doping का मतलब क्या होता है और Deep Doping का मतलब क्या होता है। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें Shallow Doping और Deep Doping का मतलब क्या होता है, शैलो Shallow Doping का मतलब क्या होता है? हल्की फुल्की डोपिंग, हम लोग एकदम लाइटली डोपिंग करते हैं। और जो Deep Doping होती है वो एकदम हम लोग एक्सट्रीम अमाउंट में कर देते हैं। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें if doping concentration, आपको समझ में आ गया होगा Shallow Doping का मतलब क्या होता है और Deep Doping का मतलब क्या होता है। Shallow Doping मतलब हल्की फुल्की डोपिंग हम लोग जो करते हैं उसको हम लोग बोलते हैं Shallow Doping. और Deep Doping का मतलब क्या होता है, जो डोपिंग होती है उसको हम लोग एकदम हाई अमाउंट में कर देते हैं, तो इसी को ही हम लोग बोलते हैं Deep Doping. If doping concentration, अभी अगर हम लोग देखें रिलेशन का सिग्निफिकेंस क्या है, if doping concentration is equal to intrinsic charge carrier concentration, अगर डोपिंग कंसंट्रेशन अगर बराबर में होता है इंट्रिंसिक चार्ज करियर कंसंट्रेशन के, तो जो डोपिंग होती है उसको हम लोग बोलते हैं Shallow Doping. मैंने आपको एकदम सिंपल वर्ड में बताया Shallow Doping का मतलब क्या होता है और Deep Doping का मतलब क्या होता है। आप टेक्निकली भी बोल सकते हो if doping concentration, अगर डोपिंग कंसंट्रेशन अगर बराबर में होता है इंट्रिंसिक चार्ज करियर कंसंट्रेशन के, डोपिंग कंसंट्रेशन आप जितनी डोपिंग कर रहे हो, जितनी अमाउंट में आप डोपिंग कर रहे हो, जितने अमाउंट में आप इम्प्योरिटी मिला रहे हो, और अगर वो इम्प्योरिटी का अमाउंट अगर इंट्रिंसिक करियर कंसंट्रेशन के बराबर में होता है, मतलब number of electron, number of holes, number of electrons के बराबर में होता है, तो जो डोपिंग होगी आप उसको कौन सी डोपिंग बोलोगे? तो जो डोपिंग है आप उसको बोलोगे Shallow Doping. If doping concentration, अगर डोपिंग कंसंट्रेशन अगर बराबर में होता है इंट्रिंसिक चार्ज करियर कंसंट्रेशन के, तो जो डोपिंग होती है उसको हम लोग बोलते हैं Shallow Doping. और यहाँ पर ये जो रिलेशन होता है वो किसके लिए होता है? जो रिलेशन है वो Shallow Doping के लिए। मतलब Shallow Doping के केस में अगर आपको मेजोरिटी करियर कंसंट्रेशन अगर फाइंड आउट करने बोल दिया जाए तो आप कौन सा रिलेशन यूज़ करोगे? आप ये वाला रिलेशन यूज़ करोगे। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, हमने डिस्कस किया अगर डोपिंग कंसंट्रेशन अगर बराबर में होता है इंट्रिंसिक करियर कंसंट्रेशन के, जितने अमाउंट में आप इम्प्योरिटी मिला रहे हो, अगर वो इम्प्योरिटी का अमाउंट अगर बराबर में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और होल्स के, तो ऐसी जो डोपिंग होती है उसको हम लोग बोलते हैं Shallow Doping. मगर अगर, मगर अगर आप जो डोपिंग जो मिला रहे हो, डोपिंग कंसंट्रेशन अगर बहुत बहुत ज़्यादा होता है इंट्रिंसिक करियर कंसंट्रेशन के कंपैरिजन में, if doping concentration is very high then intrinsic charge carrier concentration, then majority carrier concentration will be approximately equal to the doping concentration and such doping is called as deep doping. तो मैं आपको बताऊंगा पूरा, कंफ्यूज मत होना आप यहाँ पर। तो अगर डोपिंग कंसंट्रेशन अगर बहुत बहुत ज़्यादा होता है इंट्रिंसिक करियर कंसंट्रेशन के कंपैरिजन में, तो जो डोपिंग होती है उसको हम लोग कौन सी डोपिंग बोलते हैं? Deep Doping बोलते हैं। यहाँ पर हम लोग जो डोपिंग जो कंसिडर कर रहे हैं N-type Doping कंसिडर कर रहे हैं, P-type Doping के बारे में आगे बात करेंगे। तो अगर डोपिंग कंसंट्रेशन अगर बहुत बहुत ज़्यादा होता है इंट्रिंसिक चार्ज करियर कंसंट्रेशन के कंपैरिजन में, तो ऐसी जो डोपिंग होती है इसको हम लोग बोलते हैं Deep Doping. और Deep Doping, Deep Doping के कंपैरिजन में जो मेजोरिटी करियर कंसंट्रेशन होता है वो किसके बराबर में होता है? जो मेजोरिटी करियर कंसंट्रेशन होता है वो बराबर में होता है डोपिंग कंसंट्रेशन के। तो यहाँ से आपने सबसे पहला Shallow Doping और Deep Doping से आपने क्या समझा? Shallow Doping का मतलब क्या होता है? अगर डोपिंग कंसंट्रेशन अगर ये बराबर में हो इंट्रिंसिक करियर कंसंट्रेशन के कंपैरिजन में, तो ऐसी जो डोपिंग होती है इसको हम लोग बोलते हैं Shallow Doping. और Shallow Doping में majority carrier concentration find out करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं ये वाला रिलेशन। मगर अगर Doping कंसंट्रेशन, Doping कंसंट्रेशन अगर बहुत बहुत ज़्यादा होता है इंट्रिंसिक कैरियर कंसंट्रेशन के कंपैरिजन में, तो ऐसी जो डोपिंग होती है इसको हम लोग कौन सी डोपिंग बोलते हैं? ऐसी डोपिंग को हम लोग बेसिकली बोलते हैं Deep Doping. और Deep Doping में जो मेजोरिटी कैरियर कंसंट्रेशन होता है वो किसके बराबर में होता है? इंट्रिंसिक जो मेजोरिटी कैरियर कंसंट्रेशन होता है वो Doping कंसंट्रेशन के ही बराबर में होता है। तो जो मेजोरिटी कैरियर कंसंट्रेशन है, जो एन एन है वो हमें क्या इंडिकेट करता है? Majority carrier concentration in N type semiconductor. तो जो मेजोरिटी जो कैरियर कंसंट्रेशन है वो किसके बराबर में होता है? Doping कंसंट्रेशन के ही बराबर में होता है। तो ये रिलेशन किसके लिए? Deep Doping के लिए। अगर हमें Deep Doping में अगर हमें मेजोरिटी कैरियर कंसंट्रेशन अगर फाइंड आउट करने बोल दिया जाए तो आपको इंस्टेंटेनियसली क्लिक हो जाना चाहिए कि Deep Doping के केस में जो मेजोरिटी कैरियर कंसंट्रेशन होता है वो Doping कंसंट्रेशन के ही बराबर में होता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं आपको कुछ एग्जांपल्स बताता हूँ, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें, यहाँ पर हमने कंसिडर किया intrinsic carrier concentration. Intrinsic carrier concentration कितना है? One point five into ten to the power ten पर centimetre cube at a normal temperature हमने कंसिडर किया है। और यहाँ पर हमने कंसिडर किया है Doping कंसंट्रेशन एन डी जो कि है ten to the power eleven, जिसको हम लोग ऐसा लिख सकते हैं ten into ten to the power ten पर सेंटीमीटर क्यूब। तो यहाँ पर आप देखो जो Doping कंसंट्रेशन आपको जो दिखाई दे रहा है, जो Doping कंसंट्रेशन आपको जो दिखाई दे रहा है और जो इंट्रिंसिक कैरियर कंसंट्रेशन है वो दोनों बराबर में। तो Doping कंसंट्रेशन और इंट्रिंसिक कैरियर कंसंट्रेशन दोनों के बारे में हमने डिस्कस किया, दोनों का हमने मतलब भी देखा। तो Doping कंसंट्रेशन और जो इंट्रिंसिक कैरियर कंसंट्रेशन है दोनों बराबर में। यहाँ पर भी आपको ten to the power ten दिखाई दे रहा है, यहाँ पर भी ten to the power ten दिखाई दे रहा है। तो Doping कंसंट्रेशन और जो इंट्रिंसिक कैरियर कंसंट्रेशन है ये दोनों बराबर में। इसका मतलब यहाँ पर ये जो डोपिंग है वो कौन सी डोपिंग है? Shallow Doping है। और Shallow Doping में अगर आपको मेजोरिटी कैरियर कंसंट्रेशन अगर फाइंड आउट करने बोल दिया जाए, Shallow Doping में जो मेजोरिटी करियर आप majority carrier concentration find out करने बोल दिया जाए तो आप यूज़ करने वाले हो ये वाला रिलेशन। तो यहाँ पर ये वाला जो रिलेशन है मेजोरिटी कैरियर कंसंट्रेशन का, ये बराबर में N D upon two plus under root N D upon two whole square plus intrinsic carrier concentration का स्क्वायर। तो इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो जो डोपिंग होती है इसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं Shallow Doping. सिमिलरली यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें जो इंट्रिंसिक कैरियर कंसंट्रेशन है वो है one point five into ten to the power ten पर सेंटीमीटर क्यूब नॉर्मल टेम्परेचर पर, और जो Doping कंसंट्रेशन है वो है ten to the power seventeen पर centimetre cube, ten to the power seventeen और यहाँ पर ये ten to the power ten. तो बहुत हद तक क्लियर है कि जो Doping कंसंट्रेशन है वो इंट्रिंसिक कैरियर कंसंट्रेशन के कंपैरिजन में ज़्यादा है। तो Doping कंसंट्रेशन इंट्रिंसिक कैरियर कंसंट्रेशन के कंपैरिजन में ज़्यादा है, इसका मतलब जो डोपिंग है वो कौन सी डोपिंग है? Deep Doping है। और मेजोरिटी कैरियर कंसंट्रेशन किसके बराबर में होगा? मेजोरिटी कैरियर कंसंट्रेशन ये Doping कंसंट्रेशन के ही बराबर में होगा। तो majority carrier concentration is equal to Doping concentration. Majority carrier concentration है वो Doping कंसंट्रेशन के बराबर में, और ये जो डोपिंग है इसको हम लोग कौन सी डोपिंग बोलते हैं? ये डोपिंग को हम लोग बेसिकली बोलते हैं Deep Doping.
कुछ न्यूमेरिकल्स कंसिडर कर लेते हैं। यहाँ पर हमने कंसिडर किया है एक एग्जाम्पल या फिर बोल सकते हैं numericals. Nine into ten to the power ten per centimetre cube phosphorus atom is doped in pure pure silicon semiconductor. Pure silicon semiconductor में जो डोपिंग जो मिलाई गई है वो है nine into ten to the power ten per centimetre cube. और वो जो सिलिकॉन semiconductor का जो इंट्रिंसिक करियर कंसंट्रेशन है एन आई, वो किसके बराबर में one into ten to the power ten per centimetre cube. तो जो इंट्रिंसिक करियर कंसंट्रेशन है वो है one into ten to the power ten per centimetre cube. यहाँ पर हमें पूछा गया what will be the majority carrier and minority carrier concentration. तो सबसे पहले आप डोपिंग कंसंट्रेशन देखो तो जो डोपिंग कंसंट्रेशन है वो आपको कितना दिखाई दे रहा है, इतना दिखाई दे रहा है। तो जो डोपिंग कंसंट्रेशन है वो है nine into ten to the power ten per centimetre cube और जो इंट्रिंसिक करियर कंसंट्रेशन है वो इतना है, N I is equal to one into ten to the power ten per centimetre cube. सबसे पहले आप देखो डोपिंग कंसंट्रेशन और इंट्रिंसिक इंट्रिंसिक करियर कंसंट्रेशन ये दोनों बराबर में या फिर ये दोनों में कुछ डिफरेंस है। वहाँ पर बहुत हद तक क्लियर है कि जो इंट्रिंसिक करियर कंसंट्रेशन और जो डोपिंग कंसंट्रेशन है वो हमें सेम दिखाई दे रहा है। इसका मतलब मेजोरिटी करियर कंसंट्रेशन हम लोग कैसा फाइंड आउट करेंगे, मेजोरिटी करियर कंसंट्रेशन हम लोग ये वाले रिलेशन से फाइंड आउट करेंगे। और यहाँ पर ये जो डोपिंग है इसको हम लोग कौन सी डोपिंग बोलेंगे, Shallow Doping बोलेंगे। तो हमने रिलेशन कंसिडर कर लिया majority carrier concentration find out करने के लिए। Shallow Doping में majority carrier concentration find out करने के लिए हम लोग ये वाला रिलेशन कंसिडर करते हैं। तो जो रिलेशन है उसको हमने यहाँ पर कंसिडर कर लिया। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें ये जो एन डी है डोपिंग कंसनट्रेशन हमें कितना मिल रहा है, जो डोपिंग कंसनट्रेशन है वो हमें मिल रहा है nine into ten to the power ten per centimetre cube. तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें एन डी के जगह हम लोग पुट कर देंगे nine into ten to the power ten और यहाँ पर ये जो टू है उसको हमने यहाँ पर कंसिडर किया। इसको अगर हम लोग कैलकुलेट करें हमें four point five into ten to the power ten result मिल जाएगा। तो यहाँ पर ये जो एन डी जो दिखाई दे रहा है इसके जगह क्या आ जाएगा four point five into ten to the power ten. तो यहाँ पर हमने कंसिडर कर लिया four point five into ten to the power ten. ये जो प्लस साइन है उसको हमने यहाँ पर कंसिडर कर लिया। यहाँ पर ये एन डी अपॉन टू, यहाँ पर ये जो एन डी आपको जो दिखाई दे रहा है एन डी के जगह क्या आ जाएगा, एन डी के जगह फिर से जाएगा four point five into ten to the power two और अपॉन टू, और उसका आप क्या कर लोगे, स्क्वायर कंसिडर कर लोगे। यहाँ पर ये एन डी के जगह क्या पुट करोगे, four point five into ten to the power ten. तो आपको क्या मिल जाएगा four point five into ten to the power ten और डिनोमिनेटर में टू और उसका होल स्क्वायर। तो जब आप उसका होल स्क्वायर कंसिडर कर लोगे तो आपको क्या मिल जाएगा two point zero two five into ten to the power twenty one. फिर ये जो प्लस साइन है उसको हमने यहाँ पर कंसिडर किया। इंट्रिंसिक करियर कंसनट्रेशन अगर हम लोग देखें तो इंट्रिंसिक करियर कंसनट्रेशन आपको मिल रहा है one into ten to the power ten. तो ये जो एन आई की जो वैल्यू कुछ इतनी है तो यहाँ पर हम लोग पुट कर देंगे one into ten to the power ten और उसको हम लोग स्क्वायर कंसिडर कर लेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा ten to the power twenty. तो यहाँ पर ये ten to the power twenty हमें मिल गया। यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें सबसे पहला ये जो two point zero two five into ten to the power twenty one, इसके साथ हम लोग ten to the power twenty को क्या करेंगे, कैलकुलेट कर लेंगे, फिर उसका अंडर रूट ले लेंगे, फिर हमें जो रिजल्ट जो मिलेगा उसको हम लोग इसके साथ ऐड कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर प्लस साइन है तो हमें मेजोरिटी करियर कंसंट्रेशन मिल जाएगा जो कि होगा nine point one zero nine into ten to the power ten पर सेंटीमीटर क्यूब। तो ये रिलेशन हमें किसके लिए मिल गया है, जो रिलेशन है वो हमें मिल गया मेजोरिटी करियर कंसंट्रेशन के लिए, majority carrier concentration in per unit volume. तो मेजोरिटी करियर कंसंट्रेशन के लिए यहाँ पर हमें मिल गया रिलेशन। सिमिलरली अगर हम लोग देखें माइनॉरिटी करियर कंसंट्रेशन के लिए रिलेशन हम लोग कैसा फाइंड आउट करेंगे, तो इन ऑर्डर टू, क्योंकि अगर हम लोग देखें हमें मेजोरिटी करियर कंसंट्रेशन और माइनॉरिटी करियर कंसंट्रेशन दोनों के लिए रिलेशन फाइंड आउट करना था। यहाँ पर हमें बोल दिया गया था what will be the majority carrier concentration and minority carrier concentration. तो minority carrier concentration find out करने के लिए in order to find minority carrier concentration we will use mass action law. Mass action law के हिसाब से P N is equal to N I square upon N N. यहाँ पर ये जो एन आई स्क्वायर है इसके जगह आप क्या पुट करोगे, एन आई स्क्वायर की वैल्यू आपको क्या मिली थी, एन आई स्क्वायर की वैल्यू आपको मिली थी ten to the power twenty, one into ten to the power twenty, one into ten to the power ten ये क्या है, ये है एन आई की वैल्यू। अभी आप एन आई का स्क्वायर कंसिडर कर लो तो आपको क्या मिल जाएगा, one into ten to the power twenty. तो यहाँ पर आपको क्या मिल जाएगा, one into ten to the power twenty. और यहाँ पर ये एन एन आपको क्या इंडिकेट कर रहा है, majority carrier concentration. Majority carrier concentration की वैल्यू आपको मिली थी nine point one zero nine into ten to the power ten. तो यहाँ पर हमने कंसिडर कर लिया मेजोरिटी करियर कंसंट्रेशन की वैल्यू, इसको कैलकुलेट करेंगे तो आपको माइनॉरिटी करियर कंसंट्रेशन की जो वैल्यू जो मिलेंगी वो मिलेगी one point zero nine seven into ten to the power twenty nine.